Hello everyone, welcome to rpscstydyhub. जैसा कि सभी को पता है कि आरएएस प्री का रिजल्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा उसका रिवाइज रिजल्ट जारी करने के लिए कहा गया है। तो उसी को लेकर जो है आरपीएससी जो है अब क्या निर्णय लेगी। तो आरपीएससी का डिसीजन ये है कि आरपीएससी डबल बेंच में जो है वो याचिका दायर करेगी। उसके लिए आरपीएससी की जो प्रक्रिया जो है वो क्या चल रही है उसी के बारे में हम जो है इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए जानते हैं क्या आरपीएससी स्टैंड ले रही है। हम आपको बता दें कि 27 अक्टूबर 2021 को आयोजित की गई इस परीक्षा में 3,86,000 अभ्यर्थियों ने उपस्थिति दर्ज करवाई थी। 19 नवंबर 2021 को परिणाम जारी किया गया था। 20,102 अभ्यर्थी हुए थे प्री परीक्षा में सफल घोषित। परिणाम रद्द किए जाने से मुख्य परीक्षा पर भी संकट के बादल गहरा गए हैं। आरएएस मुख्य परीक्षा भी अब स्थगित हो सकती है। जो 25 और 26 फरवरी को जो परीक्षा होने वाली है वो मेंस के एग्जाम जो है वो स्थगित हो सकती है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अभी स्थगित नहीं हुई है। अभी आरपीएससी जो है डीबी में याचिका दायर करेगी, उसमें ये बताएगी कि हमने एग्जाम की सारी तैयारियां दायर तैयारियां हो चुकी है, परमिशन लेटर भी आ चुकी हैं और वापस एग्जाम करवाना जो है वो काफ़ी प्रक्रिया को एकदम लंबा बना देगा और अभ्यर्थियों के हित में भी नहीं होगा। तो इसी को लेकर आरपीएससी जो है वो स्टैंड लेगी। आगे देखते हैं हम आरएएस भर्ती की प्रारंभिक परीक्षा को रद्द करने से जुड़े मामले में आरपीएससी की ओर से एकल पीठ के आदेश को चुनौती देने की कवायद मामले में चल रही है। प्रारंभिक परीक्षा परीक्षा नहीं बल्कि परीक्षा का जो प्री का एग्जाम का जो रिजल्ट है वो रिवाइज रिजल्ट जो है उसकी बात हो रही है यहाँ पर। विधिक सलाह हालांकि अभी तक नहीं मिली है। एकल पीठ के आदेश की कॉपी आदेश की कॉपी मिलने के बाद ही अपील दायर करने पर निर्णय हो पाएगा। तो कॉपी जो है वो आरपीएससी को भी मिल चुकी है। आज हो सकता है संभव हो कि दो बजे तक जो है सुनवाई जो है वो कोर्ट में हो। आरएएस प्रारंभिक परीक्षा का नतीजा रद्द करने के बाद अब इस मामले को लेकर आरपीएससी ने हाई कोर्ट में एक नहीं बल्कि दो दो अपील जो है वो पेश की है। महाधिवक्ता के साथ आयोग के वकील मिर्जा फैसल बेग ने यह अपील पेश की है। अब मामले पर जल्द सुनवाई के लिए कोर्ट से अनुमति भी मांग गई, मांगी गई थी, जिसके बाद दो बजे सुनवाई की अनुमति कोर्ट ने दे दी है और सीजे की खंडपीठ मामले की सुनवाई जो है वो इसमें करेगी। नेक्स्ट देखते हैं, आरपीएससी की तरफ से महाधिवक्ता एमएल सिंघवी और आरपीएससी के स्टैंडिंग काउंसिल एमएस बेग ने जो है खंडपीठ में अपील दायर करके कहा कि कोर्ट खुद एक्सपर्ट बनकर प्रश्नों के उत्तर नहीं बदल सकती है और किसी प्रश्न को डिलीट करने के आदेश भी नहीं दे सकती है। वहीं राज्य सरकार ने मुख्य परीक्षा की तैयारियां जो है वो पूरी कर ली है और भर्तियों की प्रक्रिया समय पर पूरा करना जरूरी है। ऐसे में एकल पीठ के आदेश पर रोक लगनी चाहिए, ऐसा जो है वो आरपीएससी के महाधिवक्ता एमएल सिंघवी और आरपीएससी के स्टैंडिंग काउंसिल एमएस बेग जो है उन्होंने खंडपीठ में जो है अपील में कहा है। अब देखते हैं याचिका पर जो है खंडपीठ जो है वो क्या निर्णय लेती है, मेंस जो है एग्जाम स्थगित होगा या नहीं होगा, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद ही कुछ कहा जा सकता है। वैसे पूरा जो माहौल जो है वो यही बन रहा है कि आरपीएससी को जो है वो मेंस एग्जाम जो है वो आगे करनी ही पड़ेगी, क्योंकि बिल्कुल भी टाइम नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट अगर हो सकता है कि जो बच्चे हैं या फिर जो स्टूडेंट्स हैं जिनके हित प्रभावित हो रहे हैं वो सुप्रीम कोर्ट तक भी जा सकते हैं। So thank you for watching this video.